हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है A1sir और मैं हूं Akash Sharma. आज आप लोगों के लिए लेकर आया हूं बोर्ड एग्ज़ाम का जो चार तारीख का मतलब कि मंडे का जो आपका एग्ज़ाम है जीव विज्ञान का, उसके मोस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूं, वो पेपर लेकर आया हूं जो चार तारीख को आपको आएगा और किस तरीके से आपके प्रश्न पूछे जाएंगे, आपको किस तरीके से जवाब देना है, वो सारी चीज़ें मैं आप लोगों को सिखाने वाला हूँ। और मैं आप लोगों के लिए बोलना चाहूँगा कि ये जो पेपर है आप लोग इसे वीडियो को पूरा देखकर जुड़ जाना, और अगर आप लोग टॉपर बनना चाहते हैं तो हंड्रेड परसेंट ऐसा ही आपको पेपर देखना कि वो मिलेगा। मतलब ये मॉडल पेपर है, ऐसा ही क्वेश्चंस जो इसमें दे रखे हैं, मतलब कि इसी से रिलेटेड आपको क्वेश्चंस मिलेंगे आपको। और अगर आप ऐसा करके जाते हैं तो सत्तर में से सत्तर आप लोग लेके आ पाएंगे। तो हमारी वीडियो को लास्ट तक देखना, बिल्कुल भी स्किप ना करना, ठीक है। चलते हैं हम क्वेश्चंस की तरफ। तो देखिए क्वेश्चंस की तरफ हम आ चुके हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, ये जीव विज्ञान का मतलब कि पेपर है, जैसा कि आप लोगों को पता होगा, ठीक है। और आपको पता है तीन घंटे पंद्रह मिनट का आप लोगों को टाइम मिलता है, सत्तर नंबर का पेपर होगा आपका। सभी प्रश्न अनिवार्य हैं, आवश्यकता अनुसार अपने जो डायग्राम के आवश्यकता हो वहाँ पर डायग्राम बनाकर ज़रूर आना आप लोग। और प्रत्येक प्रश्न के निर्धारित अंक उसके सम्मुख दिए गए, मतलब कौन सा प्रश्न कितने नंबर का है उसके सामने लिखा हुआ है। आप लोग इस चीज़ का विशेषकर ध्यान देना कि जितने नंबर का क्वेश्चंस हो उसी के आधार पर आप लोगों को अपने प्रश्न का आंसर देना है। ऐसा बिल्कुल ना करें कि कोई प्रश्न एक नंबर का है और आप उसमें आठ दस लाइन लिखा हो, ऐसी गलती ना करें। टाइम मैनेजमेंट का, वर्ड लिमिट का आप लोगों को विशेषकर ध्यान देना है, ठीक है। आइए क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं। सबसे मिला पहला क्वेश्चन है, देखो जब भी आप क्वेश्चंस को सॉल्व करें तो देखो यहाँ पर दे रखा है ए, ठीक है, सही विकल्प चुनकर अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखिए। तो आप वहाँ पर जब आंसर लिखें तो ब्लैक पेन से नहीं, प्रश्न लिखें ब्लैक पेन से और आंसर लिखें तो ब्लू पेन से लिखें। पेन ऐसी होनी चाहिए जिसका मतलब कि जो स्याही वगैरह जो होती है वो फैले ना, ठीक है। आप जो पाँच छः मतलब वो आती है ना पाँच की दो वाली जो पेन आती हैं, आप उनका इस्तेमाल करें, मस्त चलते हैं एकदम झक्कास तरीके से। पहला है अगुणित कोशिका होती है, तो हमेशा ध्यान देना अगुणित कोशिका को हम एन बोलते हैं। और टेपिटम, परागमात्र कोशिका, परागकोश, ये सभी द्विगुणित कोशिकाएं होती हैं, जबकि जो परागकण होता है, परागकण हमारी अगुणित कोशिका होती है, ठीक है। एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना कि जब भी आप किसी प्रश्न को करें, चाहे वो कोई सा क्वेश्चन हो, लेकिन आपको इतनी बात का ध्यान ज़रूर देना है। मैं लास्ट टाइम में भी बोल रहा हूँ कि आप अपने प्रश्न को बहुत ही सतर्कता से पढ़ें, एक एक शब्द को आप लोगों को पढ़ना होगा, ठीक है। और ऑप्शन अगर आप लोगों को चारों दे रखे हैं तो चारों ऑप्शन को पढ़ो। बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं पहले दूसरे ऑप्शन को ही देख लेते हैं, उन्हीं में से टिक लगाकर चले जाते हैं, ठीक है। तो एग्जामिनर क्या काम करते हैं, पहला या दूसरा ऑब्जेक्टिव ऐसा देता है जो आपको लगता है कि यही इसका आंसर है, लेकिन आपको ऐसी गलती नहीं करनी। आंसर उसका कोई सा भी हो, लेकिन आपको बड़े ध्यान से ए बी सी डी चारों ऑप्शन को ही ध्यान से पढ़ना होगा, ठीक है ना। आइए अगला है, मनुष्य में संतान का लिंग निर्धारण होता है तो बोलेंगे माता के गुणसूत्र से, अंडाणु के माप से, शुक्राणु के माप से या पिता के लिंग गुणसूत्र से? तो आप बताएंगे पिता के लिंग गुणसूत्र से, ठीक है। अगला है, निम्नलिखित में कौन वायु प्रदूषक गैस है और अम्लीय वर्षा बनाती है? तो आप बताएंगे ये होगी सल्फर डाइऑक्साइड, ठीक है। देखो आप एग्जाम में ऐसे भी कर सकते हैं, जैसे मान लो आपका कोई क्वेश्चन है पहले का पहले का गा, ठीक है, पहले का गा आपने क्वेश्चन यहाँ पर लिखा और डायरेक्ट आप पर यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन डालकर सल्फर डाइऑक्साइड लिख देंगे, ठीक है। जैसे मैं अगले में समझा रहा हूँ आपको कि घा है, जेनेटिक इंजीनियरिंग का उपयोग होता है चिकित्सा में, कृषि में, इन दोनों में या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर आएगा इन दोनों में। तो आप ऐसे कह सकते हैं पहले का घा आप क्वेश्चन लिखेंगे, ठीक है, ये क्वेश्चन लिख दिया और यहाँ पर आप तीसरा नंबर पर क्या काम कर देंगे, तीसरे के बारे डाल देंगे इन दोनों में, ठीक है। क्या लिख देंगे आप, आप लिखेंगे इन दोनों में, और इस तरीके से आपका ये आंसर हो जाएगा, टिक लगा देना। तो जिससे आपका क्या होगा, थोड़ा सा टाइम बच जाएगा, ठीक है। आपको ये वाली बात मैं पहले बता चुका हूँ कि अगर किसी प्रश्न के ऑब्जेक्टिव वाले में, मैं हर वीडियो में बोलता हूँ इस चीज़ को कि ए बी दोनों या फिर इन दोनों या ये सभी, अगर इस तरीके से आपको क्वेश्चंस दिख क्वेश्चंस में दिखाई देते हैं ऑप्शन, ठीक है, तो आपका 99% चांस यही है कि आपका आंसर वही होगा, है ना। चलो अगले चलते हैं दूसरे के का के तरफ। एक आवर्त बीजी पुष्प के उन अंगों के नाम लिखिए जहां नर व मादा युग्मकोद्भिद का विकास होता है, ठीक है। तो ये हमारा प्रश्न है, आप आंसर कैसे देंगे वो भी मैं आप लोगों को सिखा देता हूँ। आपको करना क्या है, ये हमारे पास ये हमारे पास एक डायग्राम है और डायग्राम में बताऊंगा आप लोगों को किस चीज़ का है, ठीक है। ये पुष्प का डायग्राम है। तो ये वाला जो भाग है इसको बोलते हैं पुंकेसर, इस वाले भाग को बोलते हैं परागकोश। क्या बोलेंगे? परागकोश बोलेंगे। और परागकोश के अंदर बनते हैं परागकण। क्या बनते हैं? परागकण बनते हैं। और इन परागकण को ही हम क्या बोलते हैं? नर युग्मकोद्भिद बोलते हैं। क्या बोलेंगे? नर युग्मकोद्भिद। अब बात करते हैं मादा युग्मकोद्भिद क्या है। तो पुष्प का जो नीचे का फूला हुआ भाग होता है इसे बोलते हैं अंडाशय। अंडाशय के अंदर मिलता है बीजांड और बीजांड के अंदर बनता है भ्रूणकोश। क्या बनता है? भ्रूण कोश बनता है जो कि अगुणित होता है। यही भ्रूण कोश कहलाता है मादा युग्मकोद्भिद। तो आप लोगों के समझ में एकदम क्लियर आ गया होगा। नेक्स्ट, उस एंजाइम का नाम लिखिए जो डीएनए अणु को खंडों में तोड़ देता है। तो तोड़ना बताना है आपको, ठीक है। कैसे बताएंगे वो भी मैं तुम्हें सिखा देता हूँ। ये करेंगे आप कि एक एंजाइम होता है एंडो न्यूक्लिएज एंडोन्यूक्लियस एंजाइम, ठीक है। या फिर आप क्या बोल देते हैं इसको, हम प्रतिबंधन एंजाइम भी बोलते हैं, प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम, ठीक है। ये एंजाइम का नाम हो गया। अगले क्वेश्चंस की तरफ हम चलते हैं। आ, ये हमारे पास है, एक खाद्य श्रृंखला में सर्वाधिक संख्या किसकी होती है, तो बता देंगे उत्पादक की होती है, ठीक, क्योंकि एक नंबर का तो एक नंबर जैसा बता देंगे। अगला है, वाटसन व क्रिक द्वारा प्रस्तुत डीएनए मॉडल का स्वच्छ नामांकित चित्र बनाइए। तो आपको क्या काम करना होगा बताओ, आपको करना होगा एक मस्त सा डायग्राम बनाएंगे, बताएंगे कि थर्टी फोर एंगस्ट्रॉम एक कुंडली की लंबाई होती है, बीस एंगस्ट्रॉम इसका व्यास होता है, ए टी जी सी बताएंगे, सी ट्रिपल बॉन्ड जी बताएंगे, मतलब सारी जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो आप एकदम मस्त तरीके से बता सकते हैं। जैव विकास, जीवों के विकास को जैव विकास कहते हैं, उसे डिटेल में बता देना। अगला है, आर्किड पौधा आम के पेड़ की शाखा पर उग रहा है, आर्किड और आम के पेड़ के बीच पारस्परिक क्रिया को आप कैसे स्पष्ट करेंगे? तो आप बताएंगे कि जैसे मान लो ये ए प्रजाति है, ये बी प्रजाति है, ए प्रजाति बी प्रजाति को लाभ पहुंचाती है, लेकिन ए प्रजाति को ना लाभ हो रहा है ना ना लाभ हो रहा है ना हानि हो रही है, तो उसे बोलते हैं हम सहभोजिता। क्या बोलते हैं? सहभोजिता, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। एक स्थलीय पारितंत्र के अपघटन चक्र का आरेखीय निरूपण कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक, एक संकर क्रॉस का प्रयोग करते हुए प्रभाविता के नियम की व्याख्या कीजिए। मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट है, आप लोग सभी प्रभाविता के जो तीन नियम दिए रखे हैं उनमें से तीनों नियमों को पढ़ के जाइए, कोई ना कोई प्रश्न आप लोगों से प्रभाविता के नियम हो, चाहे पृथक्करण का नियम, चाहे स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम, कोई ना कोई एक नियम ज़रूर आप लोगों से पूछा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कायिक प्रवर्धन, ये बताना है। मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट है ये वाले, सहज या जन्मजात और उपार्जित प्रतिरक्षा में अंतर, सक्रिय और निष्क्रिय प्रतिरक्षा में अंतर, मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट है, इन्हें याद करके जरूर जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाहित मल हमारे लिए किस प्रकार से हानिप्रद है? ये मानव कल्याण में सूक्ष्मजीव से लिया गया है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, आप याद करके जाइएगा। अगला है पीसीआर, जिसको हम पॉलीमरेज चेन रिएक्शन बोलते हैं, अच्छा प्रश्न है। प्रतिबंधन एंजाइम मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट है, अच्छे तरीके से याद करके चल जाना, बायोटेक्नोलॉजी से संबंधित है ये। अगला है, इस पर इतना ध्यान मत देना ये वाला है जो, ठीक है। अगला है प्रभाविता और अप्रभाविता के नियम को स्पष्ट करो, ये जेनेटिक्स से संबंधित है।
नेक्स्ट, हमारे समाज में लड़कियों को जो पैदा होने पर दोष केवल महिलाओं को दिया जाता है, बताएं यह क्यों आवश्यक नहीं है या यह क्यों सही नहीं है। वो इसलिए सही नहीं है क्योंकि दोष महिलाओं का होता ही नहीं है, वो पिता का होता है, क्योंकि लिंग का निर्धारण पिता के गुणसूत्र से होता है, ना कि माता के गुणसूत्र से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैव प्रौद्योगिकी क्या का कृषि के क्षेत्र में क्या उपयोग है। मोस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट है, बायोटेक्नोलॉजी का ध्यान देना। जीएम फसलें जो मैंने पढ़ा रखी हैं वही आएंगी इसमें। अगला है आ, मलेरिया परजीवी के जीवन चक्र का स्वच्छ एवं नामांकित चित्र बनाइए। इसमें बताना होगा कि हमारे शरीर से किस तरीके से मच्छर में, मच्छर से हमारे शरीर में किस प्रकार से जो बीजाणुज होते हैं वो प्रवेश करते हैं। अगला है, आपको करके आना है ये वाला, बच्चे करके नहीं आए थे। अगला है, उस संवर्धन में जहां ई कोलाई वृद्धि कर रहा हो, लैक्टोज डालने पर लैक ओपेरॉन उत्प्रेरित होता है, तब कभी संवर्धन में लैक्टोज डालने पर लैक ओपेरॉन कार्य करना बंद कर देता है, क्यों, स्पष्ट करो। मोस्ट इंपोर्टेंट है, 99% बच्चे इसे करके नहीं आते, लेकिन आप कोशिश करना कि आप करके आ पाओ, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन मत करना आप। क्या सुकेंद्र की कोशिकाओं में प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम मिलते हैं, तो आप कहेंगे नहीं, इनमें नहीं मिलते। मैंने सीट में करा रखे हैं, आप लोग उन्हें जाकर देख सकते हैं। अगला है हमारे पास मनुष्य के नर जनतंत्र का वर्णन कीजिए, इसे इसमें शुक्राणु कहाँ पर संचित होते हैं, स्पष्ट करो। ये भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। इन दोनों में से एक करना है तो ऊपर वाला कर लेना, और इन दोनों में से एक करना है तो आप ये वाला कर लेना। अनुवांशिक कूट क्या है, इसकी मुख्य विशेषताओं का वर्णन कीजिए। तो इस तरीके से आपने देखा विभिन्न प्रकार के मैंने क्वेश्चंस बताए हैं आपको। अब करना क्या है, मैं कुछ कॉन्सेप्ट भी सिखा देता हूँ, ठीक है। कॉन्सेप्ट सीखना भी बहुत ज़रूरी है। वो कॉन्सेप्ट ये है कि देखो, सबसे पहले आपको क्या काम करना है, कल आपका एग्ज़ाम है, मंडे का आपका एग्ज़ाम है 4 अप्रैल का, ठीक है। और 4 अप्रैल से आप चाहते हैं कि मैं बहुत अच्छा एग्ज़ाम करके आ पाऊँ और मैं मतलब कि एग्ज़ाम में बहुत अच्छा परफॉर्म कर पाऊँ, हर एक प्रश्न को कर पाऊँ विद इन टाइम में। तो मैं कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स भी बता रहा हूँ आप लोगों को, उन टिप्स की मदद से आप बहुत अच्छे एग्ज़ाम को कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल, सबसे पहला काम क्या करना है कि आपके पास अगर कोई नोट्स है, आप कहीं ना कहीं कोचिंग में पढ़ चुके होंगे, अगर आपके पास नोट्स दे रखे हैं तो सबसे पहला काम है कि आप नोट्स को लर्न करेंगे बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। दूसरा काम है कि आपको मैंने बायोलॉजी की सीट बना रखी है, मतलब कि हर चैप्टर से रिलेटेड मोस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट मैंने क्वेश्चन आंसर क्या बना रखी हैं, मैंने वीडियो बना रखी हैं। तो आप क्या काम करेंगे, मैंने जितने भी चैप्टर की बना रखी हैं पूरी बायोलॉजी में, आप उन सभी सीट को देखेंगे। उन सीट में ऑब्जेक्टिव, वेरी शॉर्ट, शॉर्ट और लॉन्ग हर टाइप के क्वेश्चंस दे रखे हैं। आप क्या काम करेंगे, पहले एक बार नॉर्मल मोड में और दूसरी बार में 1.5 में आप देखेंगे। जो एक बार पहले देख चुके हैं वीडियो को, वो 1.5 में देखकर जाएंगे। उसके बाद में दूसरा काम क्या किया है मैंने, बायोलॉजी एक नज़र में।
बायोलॉजी एक नज़र में मैंने दे रखा है, आपको वो प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। तीस मिनट में पूरी बायोलॉजी ख़त्म। उससे आपको ये फ़ायदा होगा कि पूरी बायोलॉजी के जितने भी वेरी शॉर्ट क्वेश्चन हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, वो वहाँ से आपके क्लियर हो जाएंगे। उसके साथ मैंने लॉन्ग आंसर की एक सीट दे रखी है, उस लॉन्ग आंसर की सीट को आप देख कर जाना। उसके बाद में टिप्पणियाँ, उसी लॉन्ग आंसर की सीट में आपको टिप्पणी मिल जाएंगी, उन्हें आप देख के जाना कि आपको कितने टिप्पणियाँ आती हैं, कितने लॉन्ग आंसर आते हैं। अभी आपके पास जो टाइम है एक दिन का, इस एक दिन के टाइम में चेक करो कि कितने आपको लॉन्ग आंसर आते हैं। जो नहीं आता तुरंत उसे याद करने में लग जाओ। टिप्पणियाँ चेक करो कौन कौन सी तुम पर आती हैं, नहीं आती याद करो, ठीक है। उसके साथ साथ में मैंने आप लोगों के लिए दे रखी है study tips. Study tips study tips आपके लिए एकदम रामबाण है, जिसमें मैंने आप लोगों को सिखाया है कि एक्चुअल में हमें यूपी बोर्ड की कॉपियाँ कैसे भरनी चाहिए, लिखने का क्या तरीका होना चाहिए, एग्ज़ाम से पहले हमें क्या चीज़ लेकर जानी है, एग्ज़ाम में बैठते समय किन किन चीज़ों का ध्यान देना है, एग्ज़ाम में कौन कौन सी गलती नहीं करनी, एग्ज़ाम से पहले हमें कौन सी चीज़ खाकर जानी है जिससे हमारा दिमाग तेज़ चले। इसमें हर एक चीज़ का आपका जो डाउट है वो सभी क्लियर किए मैंने। तो आप सभी लोग स्टडी टिप्स को देखकर जरूर जाना। और स्टडी टिप्स जब देखो तो मेरे पास या तो लाइक तो आपको करनी है, उसके साथ साथ में कोई ना कोई हर वीडियो में कमेंट्स आप लोगों को ज़रूर करने हैं, जिससे मुझे पता चल सके कि आप लोगों ने मेरी वीडियो देखी है और लास्ट तक देखी है। और हर एक वीडियो से आपके डाउट क्लियर होंगे, जो आपके एग्ज़ाम में जो छोटी-छोटी या बड़ी-बड़ी आप गलतियां करते हैं उन गलतियों को भी सुधारने का मौका मिलेगा और आप ग-, एग्ज़ाम में गलतियां नहीं करेंगे और आपके एग्ज़ाम बहुत अच्छे तरीके से होंगे। जब एग्ज़ाम अच्छा होगा तो आपका रिज़ल्ट भी अच्छा आएगा और आपका कैरियर भी आगे चलकर अच्छा बनेगा और आपका भविष्य भी सुनहरा होगा। आपको वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं और मिलते हैं हम आपको नेक्स्ट वीडियो में। टाटा बाय बाय। और लास्ट में मैं एक ही शब्द बोलना चाहूँगा, ऑल the best आप सभी लोगों के लिए। अच्छे तरीके से एग्ज़ाम करके आना और अपना।